हेलो दोस्तो वेलकम टू कैसे है अल्पिन हिंदी यूटूब चैनल दोस्तो अगर आप भी किसी कंट्री के प्रोड़क्ट को बाइकाउट कर रहे हैं चाहे वो चाइना है या फिर कोई अधर कंट्री है और आप चाहते हैं कि अगर हम एमेजोन से कोई भी प्रोड़क्ट बा खाए कर रहे हैं और इंडिया में बना है या कहीं बाः से बना है या चाईना से बना हैं तो चली काई सबसे पहले तो चलते हम अपनी लैप्टोप की तरहा आपको ब्रॉजर में दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप किसी भी पॉड़क्ट की डिटेल चेक कर सकते हैं कि वो कहां पर जो है मैनिफेक्चर हुआ है उसके बाद मैं मुबाइल की एप्लिकेशन में भी आपको बताऊँगा कि कैसे आप मुबाइल एप जो Amazon का है उसमें चेक कर सकते हैं कि वो पॉड़क्ट कहां पर मैनिफेक्चर हुआ है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों फिलहाल हम आचुके हैं Amazon.in पर और यहां पर जो है हम खोल लेते हैं कोई भी पॉड़क्ट उससे पहले बता दो कि दोस्तों अगर आभी था कापने जो है हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जुरूर कर दीजेगा तो चलिए हम यहां पर कोई भी जो पॉड़क्ट से उसको उपन कर लेते हैं तो यहां पर हमने उपन कर लिया है Amazon के बेस्ट सेलर जो पॉड़क्ट है जो की मुबाइल में है तो यहां पर जो सबसे आदा बिखने वाला पॉड़क्ट है इंडिया के अंदर वो फिलहाल Redmi Note 9 Pro है तो चलिए हम इसको उपन कर लेते हैं तो आपको अप कैसे चेक करना है तो सबसे पहले तो आपको ब्राउजर में अपने पॉड़क्ट को उपन कर लेना है तो दोस्तों जैसे आप यहां पर आएंगे तो सबसे पहले जैसे आप हलका सा स्क्रोल करेंगे तो आपको यहां पर डिस्क्रिशन में विलाएगा Country of Origin तो आप यहां पर देख सकते हैं कि इंडिया और चाइना में दोनों यहां पर मैंशन की हुए हैं कि यहां पर जो है कुछ पार्ट इसके इंडिया में भी बनाए गया है और कुछ पार्ट इसके जो है चाइना में भी बनाए गया है अगर आपको यहाँ पर country of origin नहीं दिखता है तो आपको जाना है नीचे स्क्रोल करना है और यहाँ पर आपको comparison के नीचे एक option मिलेगा जो की होगा आपका technical details तो अगर आपको उपर नहीं मिलता तो technical details में जैसे आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर तो 100% मिल जाएगा कि कौन सी country में यह product बना हुआ है तो चलिए अब हम चलते हैं यहाँ पर किसी और प्रोड़क्ट को open कर लेते हैं हमारी यह Samsung का है तो Samsung का हम यहाँ पर M31 को open कर लेते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे जो इस description में है यहाँ पर नहीं दिया हुआ है country का तो आप जैसी नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर जो है technical detail में जाएंगे आप तो यह रहा यहाँ पर technical detail तो technical detail में आपको यहाँ पर country का नाम जरूर मिल जाएगा तो चलिए हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं country of origin आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है इंडिया कि यह जो product है यह इंडिया में ही manufacture हुआ है तो दोस्तो चलते हैं हम अब अपने mobile की तरफ वहाँ पर जो है हम चेक करते हैं कि आप अगर अपने application से यानि के amazon.in की application है उससे order करते हैं तो वहाँ पर हम कैसे check कर सकते हैं तो चलिए हम चलते हैं अपने mobile में तो अब हमने ओपन कर लिया है यहाँ पर एमजोन की एप को तो चलिए हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं किसी भी पॉड़क्त को तो मानली जीए हम यहाँ पर इस मूबाइल को ही ओपन कर लेते हैं तो जैसे आप यहाँ पर देखेंगे आपको नीचे description में मिल सकता है अगर आपको description में यहाँ पर नहीं मिले तो आपको जाना है नीचे scroll करना है तो कहीं न कहीं आपको एक option जरूर मिल जाएगा features and details तो जैसे आप यहाँ पर see more पर click करेंगे तो आप यहाँ पर नीचे जाएंगे तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है country of origin यह की है चाइना यानि कि यह वाला जो आइफोन है वो चाइना में जो है वो बना हुआ है तो चलिए अगर हम यहाँ पर नीचे चलते हैं अगर आपको वहाँ पर जी जो है option नहीं मिलता तो आपको नीचे technical detail में यहाँ पर जो है see full detail पर जाना है और यहाँ पर जो है आप उसको check कर सकते हैं अगर आपको description में यानि के feature and detail में नहीं मिलता उसी तरह हम यहाँ पर कोई और product ले लेते हैं जैसे कि यह बोया का M1 mic है तो इसको हम जैसे scroll करते हैं तो इसको हम check कर लेते हैं कि यह कहाँ पर manufacture हुआ है या कहाँ पर यह बना हुआ है तो जैसे हम यहाँ पर जाएंगे description के नीचे हमें features and detail का option मिल जाएगा तो हम यहाँ करते हैं see more पर click तो उसके बाद यहाँ पर उपर देखेंगे कि उपर ही लिखा हुआ है country of origin जो कि चाइना का बना हुआ है तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो हमें नीचे कमेंट्स में जुरू बताए इसी तरह की interesting वीडियो के लिए हमारे यूटूब चैनल के सेलब को सबस्क्राइब करना बिलकुल मुठ भूल thanks for watching this video देखते रहिए और सीखते रहिए